आज के दौर का सफसे मौजू और कंटेंपररी आर्टिकल सेफटी और विमेन इन इंडिया भारत में महिलाओं की सुरक्षा अभी हाल के एलेक्षिन में आपने देखा होगा उत्तर प्रोदेश में महिला सुरक्षा इस बहुत बड़ा मुद्दा था और जिसने काफी हद तक पॉजिटिव रोल प्ले किया गौर्मेंट की मेकिन है आए देख लेए वी आर लिविंग हम रह रहे हैं इन फ्री कंट्री एक आजाद मुल्क में आवर कंट्री हैस बी प्रोरेसिंग रैबिली और हमारा देश बड़ी एज सेफटी जैसे की सुरक्षा इस्पेशली फॉर विमें इस खासतों से हमारी महिलाओं के लिए जो हमारा टॉपिक है यहां तक की आज के इस आदुने की वह में विमें आर नॉट सो मच सेफ औरतें अगुमां उतनी सुरक्षित नहीं अज अधर कंट्रीज लाइक यूएसे यूके ऐस्टेलिया एटीस जैसे की वेस्टरन कंट्रीज में है यूरोपिन कंट्रीज में है और इस्या की बी कुछ देशों में है इसकी सिर्फ बज़ा शिच्छा की कमी नहीं है बट ऑल्सो लेग आफ पॉजिटिव एप्रोच तुआट विमेंस फ्रीडम बट ऑल्सो लेग आफ पॉजिटिव एप्रोच कहीं न कहीं मेरा मानना है एक सकारात्मक सोच की कमी है इसके बारे में टुआट विमेंस फ्रीडम खास और से औरतों की आज़ादी और समाज में उनकी सफलता है जैसे जैसे औरत सफल हो रही है सफलता पाती जा रही है समाज में एक असुरक्षा की भावना दिखाई दे रही है उसकी वज़े से भी एक बहुत बड़ा रोल है क्राइम की बढ़ने का है उसकी वज़े से भी उनकी सुरक्षा में बहुत बड़ी कम ही आ रही है इंडिया is still a typical male dominating country भारत आज भी बहुत ही पुराना एक कहते है पुरानी सोच वाला विचार धरा वाला पुरुष्प्रधान समाज है देश है लौट अप्रीपल इंडिया दू नॉट लोग ऐसे हैं देश में जो औरतों को सब इसलिए पसंद नहीं करते हैं not only working well कि वह अच्छा काम कर रही है but in some fields they have proved themselves better than men और कुछ हैत्रों में तो वह पुर्षों से बहतर काम कर रही है मैं दो fields कंजिकर करूंगा like in the fields of education and medical science एक तो शिक्षा तौर पर ऐसे देखा गया है छोटे बच्चों के लिए खास तौर से और बड़े बच्चों के लिए भी women better teacher proof कर रही है अपने आपको और उत्रा medical science के field में as a doctor वो कहीं बहतर मदद कर पाती है बज़ा के एक male doctor के यह ऐसा माना जाता है the negative mentality makes them feel unsafe और एही नकारान मप सोच कि आके ये महलाएं कैसे आगे बढ़ रही है उन्हें समाज में असुरक्षित महसूस कराने में मदद दे रहा है we must try to build a positive atmosphere for women और हमारे जिम्मेधारी है एक महतिक कर्तव है कि उन्हें एक सुरच्षित बातावरं दें जिससे और समाज के लिए देश के लिए और राष्ट के लिए बहतर कर पाएं friends आप इसका screenshot ले सकते हैं समझने में आपको आसानी होगी और यह article आपको कैसा लगा अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें शेयर जरू करें और सब्सक्राइब करें संजीब को समय करें